साथ वन उसकार बहुत स्वागत है हमारे इसे चैनल में दोस्तों इस वीडियो में लूसेंट जेनरल साइंस के टॉप हंड्रेट जी के कोश्चन अंसर करेंगे जो कि एससी सीजी एल और बाकी अधर सभी कमप्टेटिव एकजामस के लिए बहुत ज्यादा इप्रोटेंट है दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज जो है आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लिजे ताकि इस अब बनी स्केет और बीडियो जहां आप तक असानी से पहुंश सके तो चले दोस्तों वीडियो के स्टार्ट करते हैं अट है आओ आए तुह कंद दोस्तों यह सभी repeated कोरे तो आप एस वीडियो को पूरे ध्यान से और लाश्र्ट ठक जरूर देखेएं और वीडियो पसंद आने पर weडियो को लाइक चुरूर करें तो चले देखते हैं पहला प्रस्थ पहला प्रस्थ है अ मधुमक्यों का प्रजनन और प्रबंधन क्या कहलाता है वो कहलाता है दोस्तो एपी कल्चर नेश्ट कोश्चन है रफ्ट के ठका बनने में सहायक वितामिन है वो धोस्तो वितामिन के next question है calcium aluminate छथा calcium silicate का मिस्दरण क्या कहलाता है वो कहलाता है दोस्तो cement next question है खटे फल में होता है काफी महत्तपूर्ण question है next question है कारे बिक्या है next question है क्लोरो फुलोर कार्वन को किस नाम से जाना जाता है दोस्तू को डातों के लिए किस परकार के दातों का उप्योग होता है वो होता है दोस्तों क्रिंतक नेस्ट कोश्चन है कौन से दो रंगों को मिस्रित करने से हरा रंग जो है त्यार होता है नारंगी और बैगनी को मिस्रित करने पर जो है हरा रंग जो है त्यार होता है आरेने का अभिप्राय क्या है दोस्त नेस्ट कोस्टन है वायू मंडल में उपस्थित कूल गैसों का कितना परतिसत नाइट्रोजन होता है दोस्तों यह काफी जी कोशन है दोस्तों वायू मंडल में उपस्थित कूल गैसों का 78 परतिसत जो है नाइट्रोजन पाया जाता है नेस्ट कोस्टन है किसका परियोग चि नियंत्रित करने वाला हर्मोन है वह दोस्तों इसको जाना जाता है चूना चल के नाम से नेश्ट कोस्चन है परकाश संसलेशन के सहाय की कई कई-क करा नेश्ट कोस्चन है बार किस की आई हैं आदोतों सीधे वास पवस्था में पदार्थ के रुपांतरण को क्या कहा जाता है वो कहा जाता है दोस्तो उदाती करण next question है किसकी परत बनने के कारण चांदी बद्रंग हो जाता है वो दोस्तो सलफाइड परत के कारण जो है चांदी बद्रंग हो जाता है चेचक की वज़ा है दोस्तो वाइरस काफी महत्तफून कोश्चन है दोस्तो नेस्ट कोश्चन है आप परतिरोध की साई काई है दोस्तो ओम नेस्ट कोश्चन है सबसे ब्यस्त मानावंग है दोस्तो दिल नेक्स्ट कोश्चन है बेकरी में सधार और तथा उपयोग किये जाने वाला बेंकिंग सोडा वास्तों में है दोस्तो सोडियम बाई कर्बोनेट और वानसिक्ता की काई है दोस्तो जीन नेक्स्ट कोश्चन है और वानसिक्ता के नियम की खोज किसने की तो दोस्तो अनुवान सीखता की नियम की खोश जो है गिरेगरी मिंडल ने करी थी नेस्ट कोस्टन है कोसी का जिली पाई जाती है दोस्तो कोसी का जिली जो है पादप पसु कोसी का दोनों में पाई जाती है पानी के अस्थाई को ठोरता दूर की जाती है दोस्तो पानी के अस्थाई को ठोरता जो है पोटेसियम परमेगनेट को डाल कर जो है उसकी कठोरता को दूर की जाती है पानी का अधिक्तम घनत तो है दोस्तो चार डिग्री सेलसियस पर पानी का अधिक्तम घनत तो है चार डिग्री सेलसियस पर नेस्ट कोश्चन है निकट दिरिष्टी दोस्त दूर करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है वो किया जाता है दोस्तो ओतल लेंस का मानव सरीर के सबसे बड़ी धमनी है दोस्तो महा धमनी है नेस्ट कोश्चन है स्वर पढ़नाली में सबसे बड़ा प्राकृतिक कुपगरा है दोस्तों है गैनी मेड शरीर के किस संग में आयोडीन जो है संचित रहता है वह है दोस्तों थाइराइड गरंथी में जो है आयोडीन संचित रहता है नेस्ट कोश्चन है संतल दरपन की ना आय Запैन काफिया कारण होता है दोस्तों स्क्षाइल या 1 किस कारण होता है दोस्तों करीमी के यह होता है मानौ मुत्र होता है दोस्तों है मैं coś नाम क्या है दोस्तों काफी महत्तपूर्ण कोश्चन है यह विटामिने का रासानिक नाम है रेटिनाल नेस्ट कोश्चन है क्रायोजेनिक इंजिनों का अनुप्रियोग कहां किया जाता है दोस्तों राकिट टेकनलोजी में जो है किया जाता है नेस्ट कोश्चन है पलको के कि वो है दोस्तों गरसिका में जो है कोई अंजाइम नहीं पाया जाता है आमासे की दिवार से कौन सा अंजाइम निकलता है वो निकलता है दोस्तों गेस्ट्रीन next question है रुदीर किस परकार का एक उत्तक है रुदीर जो है सनयोजी उत्तक है साम काफी महत्पूड कॉस्टन है साईटो काइनेसिस में किसका विभाजन होता है वह थोजिका द्रव्यका next question है साप का जहर है प्रोटीन किस संगे के जातीयों की संख्याँ सबसे अधिक है दोस्तो आर्थो पोड़ा की next question है मानौशरीर में सबसे अधिक मात्रा में पाये जाने वाला तत्तो है दोस्तो oxygen यह काफी महत्तरपुल्चन है दोस्तो इसका next part जो है बहुत जल्द ही thanks for watching